Hey guys very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys ये है प्रोग्राम के नेक्स्ट डे का और यहाँ पर मामा मामी जा रहे थे, मासिया जा रही थी अपने अपने घर, तो वही बाय करना चल रहा था सबको। सभी लोग बाहर आ गए थे उनको बाय करने के लिए। एक्चुअली जब प्रोग्राम होता है उस टाइम तो बहुत मज़ा आता है, इतनी भीड़ रहती है, सभी लोग गेस्ट आते हैं, अच्छा लगता है और पूरा गेस्ट से ही घर भर जाता है और बहुत ज़्यादा मज़ा आता है उस टाइम। बट दूसरे दिन जब गेस्ट चले जाते हैं ना तो एक एक करके जाते हैं तो पूरा घर खाली हो जाता है और बिल्कुल अजीब सा लगता है। फिर ना एक एक को बाय करो और अंदर चले आओ, वैसे ही होता है और इतना अजीब सा लग रहा था। सब लोग जा रहे थे, यहाँ पर मासिया जा रही है एक साथ ही। ये मेरी मम्मी के बड़े पापा की बेटियाँ है और जो मामा गए थे वो बड़े पापा के बेटे हैं, तो यहाँ पर वही जा रहे हैं। और आ, हाँ, सब कुछ सामान लेने भी और decoration ओपन करने के लिए भी वो ट्रक आ गया था, तो वो भी आ गया है। ये सब कुछ यहाँ पर हो रहा है दूसरे दिन जो होता है प्रोग्राम के दूसरे दिन वही हो रहा है। और उसके बाद बहुत से मतलब पूरा घर ही खाली हो गया था, सभी गेस्ट चले गए थे। उसके बाद शूट नहीं कर पाई इतना ज़्यादा। और अभी सुबह ही ज़्यादातर आए थे गेस्ट और कल्याणी की तरफ के जो आए थे ना वो रात को ही निकल गए थे, प्रोग्राम होने के बाद तुरंत निकल गए। और जो बचे थे वो सुबह निकल गए, तो पूरा घर ही खाली हो गया था यार, अजीब सा ही लग रहा था। और आज ना आनंद भी जाने वाला है, ये मेरा भाई पूना वाला, जिसकी गोवा ट्रांसफ़र हुई है, मतलब गोवा की कंपनी उसने ज्वाइन की है, आप लोगों को तो बताया था मैंने। आ, तो वो भी जाने वाला है आज शाम को, तो उसकी वजह से भी इतना बुरा लग रहा था कि मतलब उसका भी मन नहीं कर रहा था, हमारा भी मन नहीं कर रहा था, बट क्या करें, उसकी जॉब है, उसको जाना ही पड़ेगा। और कल्याणी यहाँ पर ही रुकने वाली है, आ, मतलब दो महीने यहाँ पर ही रुकने वाली है, फिर उसके बाद उसकी मम्मी के घर जाएगी। एक्चुअली महालक्ष्मी आपको पता ही होगा, मेरे घर पे महालक्ष्मी होते हैं, तो इसी वजह से उसको उस टाइम यहाँ पर रुकना है। और उसके बाद फिर आठवें महीने में नहीं जा सकते, इसीलिए वजह से वो दो महीने रुकने वाली है। उसके बाद नौवें महीने में वो जाएगी उसके मायके में, मतलब उसकी मम्मी के घर। उसके बाद डिलीवरी तो वहाँ पर ही होने वाली है उसकी मम्मी के घर, इसी वजह से पहली डिलीवरी है तो हमारे साइड में होता है ना, मम्मी के घर होती है पहली डिलीवरी, तो सभी के साइड में होता होगा ये तो कोई कॉमन बात है, ये सभी के साइड में ऐसा ही होता है कि मम्मी के घर पहले डिलीवरी होती है। तो यहाँ पर पैकिंग चल रही है, उसकी पैकिंग तो हो गई है, बट उसका मन नहीं है जाने का, वो उसका मूड देखो पूरा ऑफ ही है। हमारा भी मन नहीं था, मतलब पूरे लोग ऐसे नाराज़ नाराज़ ही थे आज के दिन, ऐसे एकदम मन नहीं कर रहा था। मम्मी ने तो, मम्मी का तो पूरा मूड ही ऑफ हो गया था, बट क्या कर सकते हैं, उसका भी जाने का मन नहीं है, बट वो जाना पड़ेगा उसे। और हमारा भी भेजने का मन नहीं है, बट भेजना पड़ेगा हमें भी। बस यहाँ से वो नागपुर जाएगा और नागपुर से उसकी फ़्लाइट है गोवा के लिए, तो बस वहाँ से वो गोवा जाएगा। और सभी उसे छोड़ने के लिए जा रहा है, मतलब ये विवेक और फिर मेरी दीदी का बेटा, दीदी रुक गई थी यहाँ पे, मतलब ये मेरी येलो साड़ियाँ दोनों ने भी पहनी है, एक मेरी बुआ की बेटी है और एक मेरे बड़े पापा की बेटी है, दोनों भी रुक गई थी प्रोग्राम होने के बाद, क्योंकि आज आनंद जाने वाला था ना, तो इसकी वजह से वो रुक गए थे दोनों भी।
चला बाय।
चला बाय। तो पाहत नाही इकडे आता. पाहत नाही का तो?
तो गाइज़ ये है नेक्स्ट डे का, यहाँ पर हम लोग सब बैठे हैं मतलब ये मेरी बड़ी मम्मी है, इधर मेरी दीदी है दोनों, और यहाँ पर दीपाली सबको पानी और चाय दे रही है। आज तो पूरा घर ही खाली हो गया था। अब दोनों दीदियाँ और बड़ी मम्मी रह गई है, वो भी आज जाने वाली है अपने अपने घर, तो उसके बाद तो पूरा घर ही खाली हो जाएगा। उसके बाद फिर वही अपना जो रूटीन है वो स्टार्ट हो जाएगा। मैं रखूँगी आज के दिन, उसके बाद दूसरे दिन मैं भी जाऊँगी, तो उनका रूटीन फिर वो दो दोबारा से स्टार्ट करेंगे, हमारा रूटीन हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे। ऐसे ही होता है, जब प्रोग्राम में साथ में मिलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। जब प्रोग्राम के बाद अपने अपने घर जाते हैं तो किसी भी काम में मन नहीं लगता है अपना। तो इसी वजह से आंटी भी रुक गई थी और मैं भी एक दिन रुक गई थी। एक्चुअली मुझे जल्दी जाना था, आंटी भी रुक गई थी तो इसी वजह से मैं भी एक दिन रुक गई, क्योंकि आंटी का और मेरा मिलना भी नहीं होता है। मतलब हम लोग पहले तो भी दिवाली और उस टाइम मिलते थे, बट अभी तो उस टाइम भी मिलना नहीं होता है। अपने अपने कामों में सब लोग बिजी है, इसी वजह से किसी का भी किसी से मिलना नहीं होता है। तो इसी वजह से हम लोग एक दिन रुक गए थे। हे गाइस, आप लोग पूछते रहते हो हमेशा कि दी आप इतनी सारी shopping कैसे करते हो, आप इतने सारा खर्चा कैसे मैनेज करते हो। तो गाइस मैं shopping करती हूँ कैशबैक ऐप के थ्रू, और वो कैशबैक ऐप है TalkCharge. TalkCharge क्या है वो आपको बताती हूँ। TalkCharge एक्स्ट्रा कैशबैक ऐप है जहां पर आपको मिलता है आपकी OnlineShopping पर ढेर सारा कैशबैक। यहाँ पर ढेर सारी वेबसाइट्स अवेलेबल है, जैसे कि मिंत्रा, अजियो, फ्लिपकार्ट, इससे भी ज्यादा वेबसाइट यहाँ पर अवेलेबल है। जैसे कि भी मान लीजिए हमें मिंत्रा से shopping करनी है तो हमें क्या करना है, सर्च बार में मिंत्रा टाइप करना है। उसके बाद हम लोग मिंत्रा के स्टोर पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद हमें एक्टिव कैशबैक पे क्लिक करना है और हम मिंत्रा के वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। बस हमें इस चीज का ध्यान रखना है कि पहले से ही हमारे कार्ट में कोई भी प्रोडक्ट ऐड नहीं होना चाहिए, और दूसरा यह है कि आपके ब्राउजर में कोई भी कूपन या कैशबैक बेस्ड वेबसाइट ओपन नहीं होनी चाहिए। और इतना ध्यान रखना है कि TalkCharge के अकाउंट में लॉगिन करके ही आपने एक्टिवेट कैशबैक पे क्लिक किया है। बस इन्हीं तीनों चीजों का आपको ध्यान रखना है, और जैसे आप नॉर्मल shopping करते हो वैसे आपको shopping करनी है, और बस आपका जो कैशबैक है वो ट्रैक हो जाएगा। जो भी आपने TalkCharge के थ्रू अपने फेवरेट वेबसाइट से shopping की है और आपको जो कैशबैक मिला है वो आपकी रियल मनी होगी जो आपके TalkCharge के अकाउंट में रिफ्लेक्ट होगी। और ये जो कैशबैक है आपका टू से थ्री डेज में ही ट्रैक हो जाएगा और नाइन्टी डेज में ये कंफर्म हो जाएगा। फिर आप उस मनी को बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो या अपने TalkCharge के वॉलेट में भी। और TalkCharge पे साइन अप करना भी बिल्कुल फ्री है। अगर आप मेरे लिंक से TalkCharge पे साइन अप करते हो तो आपको मिलेगा इंस्टेंट ट्वेंटी फाइव रुपीज का बोनस। तो जल्दी से जल्दी TalkCharge Download करिए, और ये जो ऐप है वो अवेलेबल है एंड्रॉइड एंड आईओएस स्टोर पे।
तो आगे से अभी ध्यान रखिए कि जो भी आप shopping करोगे वो TalkCharge के थ्रू ही करोगे, उससे आपकी ढेर सारी सेविंग होगी और आप उस पैसों से एक्स्ट्रा shopping कर पाओगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने साइन अप लिंक तो दे ही दिया है आपके लिए, उससे जल्दी से साइन अप करिए और आपको इंस्टेंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का बोनस मिल जाएगा। और गाइज़ यहाँ पर खाना बन रहा है और खाने में क्या बन रहा है वो भी आपको बता देती हूँ। जो बैगन की सब्ज़ी बहुत सारी बची थी उसके ही पराठे बन रहे हैं और आपको तो पता ही है मैं भी बनाती रहती हूँ। बचे हुई सब्ज़ी के पराठे मतलब थालीपीठ बोलते हैं हम लोग, वही बना रहे हैं। और हाँ, आज मासी के हाथ से बनी हुई टमाटर की चटनी की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही टेस्टी चटनी बनी थी, इस वजह से मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चटनी बनी थी, तो जो भी बना रही है वो वो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ पर दीपाली पराठे मतलब थाली पीठ बेल रही है और उसके बाद मासी सेक भी रही थी और इधर वो चटनी भी बना रही थी। तो चटनी में क्या क्या डलेगा, कैसे कैसे चटनी बनेगी, उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ पर मासी ने कढ़ाई में ऑयल ऐड किया है और उसमें जीरा डाला है। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड किया है क्योंकि टोमेटो बहुत ज़्यादा है, मतलब काफ़ी सारी चटनी बनने वाली है। और यहाँ पर क्या चीज़ डाल रही है वो बता देती हूँ आपको। मिर्ची, हरी मिर्च और उसके बाद उसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट वो है, एक साथ पीस लिया है और वो इतना सारा डाल रही है। आप देखो कितनी सारी हरी मिर्च डाल रही है, इतनी तीखी बनी थी ये चटनी, बट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। और यहाँ पर बस वो मसाला भून लेगी और उसके बाद ये हल्दी डालेगी। तो बस हल्दी डालने के बाद भी थोड़ी देर के लिए मसाले को भून लेना है और उसके बाद आपको नमक ऐड करना है। नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है, बट थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करना है, मतलब आप जब जितना ऐड करते हो उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही, क्योंकि ये टोमेटो की चटनी है उसको थोड़ा सा ज़्यादा ही नमक चाहिए होता है। तो अभी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देना अब वो जो नमक है वो। और उसके बाद यहाँ पर वो जो टोमेटो हमने काट के रखा था वो ऐड कर रही है। काफ़ी सारा टोमेटो था क्योंकि बहुत सारे लोग खाने के लिए थे ना, तो इसी वजह से इतनी सारी चटनी तो लगेगी, बट चटनी थोड़ी सी कम लगी थी क्योंकि बहुत तीखी बनी थी ना, इसी वजह से। बट टेस्टी इतनी बनी थी कि यार मैंने दो तीन दिन खाई चटनी लगातार। इस चटनी को आप आठ से दस दिन स्टोर करके रख सकते हो फ्रिज में, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी और काफ़ी दिन चलेगी। मतलब जैसे आप टोमेटो सॉस वगैरह खाते हो ना, वैसे आप कचौरी के साथ इसे खा सकते हो। कोई भी चीज़ अगर आप बनाते हो ना तो उसके साथ इसे खा सकते हो, पराठे के साथ खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और इसकी एक ही बात है, मतलब इसको गलने देना है टोमेटो को बहुत देर तक, बस इसे स्मैश करते रहना है और टोमेटो को गलने देना है। इसका पानी निकल जाए तब तक गलने देना है इसे। इस तरह से स्मैश करते जाना है, स्मैश करते जाना है। और ये जब तक तेल नहीं छोड़ता और इसका पानी जब तक नहीं ख़त्म होता तब तक आपको इसको चलाते जाना है। और देखो कितनी ज़्यादा अच्छे से स्मैश हो गई है और कलर देखो इसका कितना ज़्यादा अच्छा आया है, रेड कलर आया है एकदम से। और आप किसी के भी साथ इसे खा सकते हो। यहाँ पर तो हम लोग पराठे के साथ खा रहे थे, पराठे भी रेडी थे, मतलब थाली पीठ भी रेडी थी। हम लोग बैठे थे खाना खाने के लिए। यहाँ पर चटनी है, अचार है और बस सलाद वगैरह था और ये थाली पीठ है। तो ये है आज का मेनू खाने का। बस खाना खा लेंगे। और यहाँ पर क्या चल रहा है वो आपको बता देती हूँ। यहाँ पर ये जो केक के ऊपर के शू थे, पिंक और ब्लू शू, वो कल्याणी को खाने के लिए बोल रहे थे हम लोग। एक्चुअली ये ना बिल्कुल बबल गम जैसे लग रहे थे शू। बस यहाँ पर हम लोग वही केक वगैरह खा रहे थे। उसके बाद हम लोग यहाँ से निकले हैं नानी के घर जाने के लिए। आप लोगों को तो पता ही है नानी का घर पास में ही है, तो वहाँ पर जाने के लिए निकले हैं। और बहुत ज़्यादा गटर है नीचे, मतलब बारिश कंटिन्यूसली हो रही है। यहाँ पर रुके थे हम लोग, वो तो शूट नहीं कर पाए, बट यहाँ पर निकलने के टाइम पे जो हल्दी कुमकुम लगाया जाता है हमारे साइड में, मतलब कहीं पर भी हम लोग जाते हैं तो बस निकलने के टाइम पैर छूते हैं, हल्दी कुमकुम लगाते हैं, वही होता है। तो यहाँ पर नानी नाना से मिलने आए थे हम लोग सभी लोग, क्योंकि जाने वाले थे ना दूसरे दिन, तो इसी वजह से नाना नानी के साथ भी यहाँ पर टाइम स्पेंड करने के लिए हम लोग आ गए थे। नानी तो आई थी वहाँ पे प्रोग्राम में, आपको दिखी होगी, बट नाना जी से नहीं मिले थे हम लोग, तो इसी वजह से नाना जी से मिलने आ गए थे यहाँ पे।
कोई काम ही नहीं है, कोई काम ही नहीं है, कोई येलो ही नहीं है हमारे
अरे ताई येलोच नहीं का ताई? राइट?
वाकल्याने जात ना ग किती वाक।
तो गाइस सुबह सुबह पाँच बजे हम लोग निकल रहे हैं यहाँ पे अमरावती के लिए। अद्विक सो ही रहा था तो अद्विक को उठाया नहीं, उसके पापा ने ऐसे ही उठा के गाड़ी में सुला दिया। और बस यहाँ पर सब लोग बाय कर रहे हैं हमें। अच्छा भी नहीं लग रहा है, बट सुबह सुबह इसलिए जाना पड़ रहा है क्योंकि माही की एग्ज़ाम है, मतलब यूनिट टेस्ट है माही की। सुबह आठ बजे ही माही की यूनिट टेस्ट है, इसी वजह से जाना पड़ रहा है। और यूनिट टेस्ट जो है वो ऑफलाइन है, मतलब ऑनलाइन होती तो कोई बात नहीं, मतलब यहाँ पर वो पढ़ाई कर लेती, यहाँ पर वो यूनिट टेस्ट दे देती, बट ऑफलाइन टेस्ट है, इसी वजह से वहाँ पर जाके ही देनी पड़ेगी, स्कूल में उसको पहुँचाना पड़ेगा टाइम पे, तो इसीलिए। और वैसे पढ़ाई के लिए बुक्स वुक्स वो लेके आई थी यहाँ पे, बट इतनी ज़्यादा कहाँ पढ़ाई होती है, प्रोग्राम होता है तो पढ़ाई भी नहीं होती है बच्चों की, बट क्या कर सकते हैं। और बारिश यहाँ पर इतनी तेज़ हो रही थी, आपकी तरफ बारिश हो रही है या नहीं हो रही है बताना कमेंट करके ज़रूर। यहाँ पर तो तीन दिन हो गए कंटिन्यू बारिश हो रही है, तो इसी वजह से बारिश में ही हमें निकलना पड़ा, बाहर का कुछ भी दिख नहीं रहा था, बट कोई बात नहीं, हमें पहुँचना था जल्दी से ही। बट सुबह सुबह हम लोग आठ बजे से पहले ही वहाँ पर पहुँच भी गए थे। बस फाइनली घर पे पहुँच गए हैं गाइस, इतने दिनों के बाद घर आए हैं तो अच्छा लग रहा है। वैसे अच्छा भी लग रहा है, बुरा भी लग रहा है। वहाँ पर सब लोगों के साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड हो रहा था, बट घर पे आने के बाद वही अपना रूटीन स्टार्ट हो जाएगा अब।
हाँ। आपने डाली थी ना किसमें?
ये आ गए हम लोग घर पे। <laughs> भाई देखो, रेडी हो जाओ जल्दी से, जल्दी से रेडी हो जाओ और जाना है स्कूल माई को।
हाँ भाई और अब मैं मेरी भी बुक खत्म हो पूरी तो फिर मैं मैं भी स्कूल जाने लगूँगा।
हाँ? भूख खत्म हो गई है। भूख खत्म हो गई है। क्या क्या खत्म हो गया?
मेरे बुक
अकड़ तो हम सब ही गए हैं। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ बेटा, जाना है स्कूल जाना है। आठ बज रहे हैं। माही को आठ बजे स्कूल पहुँचना था। एट एट थर्टी को पहुँचना है?
थर्टी मैंने ऐसे जल्दी किया क्योंकि आप जल्दी जल्दी चलते नहीं इसलिए मैंने आप आधा घंटा पहले बोला है।
हे भगवान कितनी बदमाश है ये लड़की।
रेडी होने के लिए टाइम चाहिए ना।
जाओ जल्दी से फिर रेडी हो जाओ।
हाँ।
बाल देखो कैसे हो गए आपके।
घोड़ी मंदिर
देखो स्पाइडरमैन आते ही टीवी देखने लगा बस। माही आ गई है। <laughs> कैसे रही एग्ज़ाम?
मेरे जैसे नाच लगा।
बहुत अच्छी थी इजी थी इंग्लिश की।
हाँ इजी थी।
हम्म। हाँ।
पढ़ाई तो कुछ भी नहीं हुई थी आपकी।
अरे वो चैप्टर इजी है उसमें इंग्लिश में।
ठीक है।
हाँ? हमें गाँव जाना है ना हमें? चलो रखो बैग रखो हमें गाँव जाना है उधर से आने के बाद पढ़ाई करना।
हाँ ठीक है।
आपको नहीं बोल रही हूँ दीदी को बोल रही हूँ आप तो पढ़ाई करोगे ही घर पे।
अरे मैंने देखो मैं बोल रहा हूँ।
अरे देखो ये भगवान।
ठीक है। और मेरी आ, आप कल मुझे बोल रहे थे आ, आप आपकी पढ़ाई मैं कर दूँगा।
हाँ। <laughs> क्या बोला था आपने माई?
मैंने उसको बोला था मैंने बोला अरे आप जल्दी से करो तो मैं आपको मैं कर दूँगी बोला आपका।
हाँ, हाँ।
मैम फिर मुझे डांटेगी फिर। फिर ऐसे इसलिए बोल रहा हूँ।
अच्छा अच्छा। चलो रेडी हो जाओ जल्दी से गाँव जाना है हमें।
ठीक है।
और ये स्पाइडरमैन आते बार डर गई मैं देख के इसको तो।
चलो जल्दी जल्दी रेडी हो जाओ। हाँ?
आते बार देख डर गई मैं इसको देख के।
<laughs> मिल गया ना? स्पाइडरमैन का माँ स्पाइडरमैन का वो क्या बोलते हैं ये?
वॉच और वेब शूटर।
वो भी आ
वेब शूटर। हे गाइस बस अब एक मिनट।
हवा भी।
हवा। हम लोग निकल चुके हैं गाँव जाने के लिए।
हवा हवा बहुत आई।
एक्चुअली काफ़ी दिन हो गए थे ना तो हम लोग गए नहीं थे।
हवा बहुत हवा बहुत आ गई थी उसलिए बारिश भी हो रही
हाँ। हाँ बारिश भी हो रही है।
हाँ।
तीन चार दिनों से कंटिन्यूसली बारिश हो रही है यहाँ पे। और मम्मी के यहाँ पे भी वैसे ही था, यहाँ पे भी वैसे ही था बोल रहे थे। तो हाँ हम लोग जा रहे हैं गाँव। काफ़ी दिनों से गाँव नहीं गए थे। और उधर से आते टाइम ही हम लोग गाँव जाने वाले थे बट माही का स्कूल था, माही की एग्ज़ाम थी मतलब यूनिट टेस्ट थी तो इसी वजह से जाना नहीं हुआ। तो इसीलिए अभी माही को लेके आ गए ये यूनिट टेस्ट दे के और बाद अभी हम लोग निकल चुके हैं जाने के लिए। वहाँ पर मिल के आ जाएँगे, थोड़ा सा अच्छा लगता है मिल के आते हैं तो तो इसीलिए जा रहे हैं।
चले गाइज़ इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर आपने नहीं किया है अभी तक तो। और हाँ TalkCharge पर साइन अप करना मत भूलेगा उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आपके लिए। और मेरे लिंक से अगर आप साइन अप करोगे तो आपको इंस्टेंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का बोनस मिल जाएगा। और हाँ इसके अलावा मेरे दो और चैनल है, आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना। अगर आपको नहीं पता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है तो मेरे टाइटल पे क्लिक करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा और वहाँ पर आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। तो चलिए फिर गाइज मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all. Bye guys, ध्यान रखना अपना।